जय हिंद दोस्तों, lab assistant geography के लिए जो अपनी सीरीज चल रही है उसमें आपका स्वागत है। और आज हम आपकी आठवीं यूनिट एटमॉस्फेयर यानी वायुमंडल के संगठन और संरचना वाला जो यूनिट है उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के ऊपर बात कर लेते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी गैस वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में है? बहुत प्यारा प्रश्न है, सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वायुमंडल के अंदर सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गैस है ये बतानी है। ऑक्सीजन आपको पता है जिसको हम लगभग 21% बोलते हैं, एक्चुअल बात करें तो 20.95% है, मोटा मोटा हम 21% की बात कर लेते हैं। नाइट्रोजन की बात करें तो 78.8% है, आर्गन की बात करें तो 0.93% है और कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो 0.03 है। ये जरूर ध्यान रख लेना। कार्बन डाइऑक्साइड, कई बार ऑप्शन ऐसे प्रश्न भी आ जाते हैं भी वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी है, वहां पॉइंट के बाद एक जीरो लगाकर या बिना जीरो के या दो जीरो लगाकर लिख देते हैं और कंफ्यूजन हो जाता है स्टूडेंट के वहां। तो 0.03 है, तो अपने आप ही क्लियर हो रहा है कौन सी गैस है, नाइट्रोजन है। यहां पर एक और प्यारा प्रश्न है, कई बार प्रश्न इस प्रकार से पूछ लिया जाता है भी कौन सी गैस है वो वायुमंडल के लगभग 99% भाग को घेरे हुए हैं। तो आप ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का अगर टोटल योग करेंगे तो लगभग कितना आता है, 99% आता है। तो ध्यान रखिए ऑक्सीजन और नाइट्रोजन पूरे वायुमंडल का 99% है वो इसका हिस्सा है। अगला प्रश्न देखिएगा, दूसरा प्रश्न है वह वायुमंडलीय परत जो मानव जीवन के लिए महत्वपूर्ण है। समताप मंडल जिसको इंग्लिश में कहते हैं स्ट्रेटोस्फीयर, क्षोभ मंडल जिसे ट्रोपोस्फीयर कहा जाता है, मध्य मंडल आ गया जिसे मीजोस्फीयर कहा जाता है और आयन मंडल आ गया जिसे आयनोस्फीयर कहा जाता है। इंग्लिश नाम पर भी थोड़ा गौर कर लेना चाहिए। तो मानव जीवन के लिए सबसे महत्वपूर्ण कौन सी है? सिंपल सी बात है, पता है अपने को, क्षोभ मंडल जिसे क्या कहा जाता है, जिसे ट्रोपोस्फीयर भी कहा जाता है, ट्रोपोस्फीयर कहा जाता है। अगला प्रश्न है तीसरा, कि समुद्री नमक, पराग, राख, धुएं की कालीमा, महीन मिट्टी किससे संबंधित है? इन सभी चीजों का संबंध किससे है? गैस, जलवाष्प, धूलकण या उल्कापात, किससे है भी? धूलकण से। किससे संबंधित है ये सारी चीजें? धूलकण से संबंधित है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कितनी ऊंचाई पर ऑक्सीजन की मात्रा नगण्य हो जाती है? कितनी ऊंचाई पर जाने के बाद इसकी मात्रा कम हो जाती है?
तो अच्छे से पढ़ा हुआ है आपका, वो ऊंचाई कितनी है? 120 किलोमीटर। 120 किलोमीटर की ऊंचाई पर ऑक्सीजन की मात्रा नगण्य हो जाती है। और एक चीज ध्यान रखिए, कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प की अगर बात करें तो पृथ्वी की सतह से 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक ही पाए जाते हैं। जो CO2 है, कार्बन डाइऑक्साइड है और जलवाष्प है, अगर इनसे आधारित प्रश्न पूछ लें तो ये आपको कहां तक मिलेंगे? 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक ही मिलेंगे, बाद में ये दोनों नहीं मिलेंगे। ऑक्सीजन है वो 120 किलोमीटर तक है। अगला प्रश्न देखिए, क्या निम्न में से कौन सी गैस सौर विकिरण के लिए पारदर्शी है तथा पार्थिव विकिरण के लिए अपारदर्शी है? कौन सी गैस है? गौर कीजिएगा प्रश्न, जो पार्थिव विकिरण के लिए अपारदर्शी है लेकिन सौर विकिरण के लिए पारदर्शी है, वो कौन सी गैस है? वो है अपनी carbon dioxide, CO2। Carbon dioxide है वो मौसम विज्ञान की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण गैस है, क्योंकि ये सौर विकिरण के लिए पारदर्शी और पार्थिव विकिरण के लिए अपारदर्शी है, और ये सौर विकिरण के एक अंश को सोख भी लेती है और उसके कुछ भाग को पृथ्वी की सतह की ओर भी प्रतिबिंबित कर देती है। और ग्रीन हाउस गैस के लिए, ग्रीन हाउस प्रभाव पड़ा है ना, उसके लिए पूरी तरह उत्तरदायी है। अगला प्रश्न देखिए, छठा प्रश्न है आपके सामने अब, क्या वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा है कितनी है? अभी अपनों ने ऊपर भी बात की थी, भी CO2 की मात्रा का प्रश्न आ जाता है कई बार प्रतियोगी परीक्षाओं में, तो कितना है अभी? 0.03, जीरो है, पॉइंट है और पॉइंट के बाद एक जीरो है और फिर तीन है भाई, दिमाग में रख लीजिएगा अच्छे से। सिंपल प्रश्न भी परीक्षा में कई बार धोखा दे जाते हैं। अगला प्रश्न है क्या वायुमंडल को तापमान के आधार पर कितने संस्तरों लेवल में विभाजित किया गया है? तापमान के आधार पर कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो वो है पांच परत है भी अपने, क्षोभ, समताप, मध्य आयन और बहिर्मंडल की बात होती है। ये तापमान के आधार पर ही बांटे गए हैं। अगला प्रश्न, क्योंकि इसमें ध्यान रखिएगा ये प्रश्न जो है ना वायुमंडल को, को पांच परतों में हमने बांटा है, किस आधार पर बांटा है? टेम्परेचर के आधार पर है ये। अगला प्रश्न देखिए कि पृथ्वी के वायुमंडल की निम्नलिखित परतों में से किस एक में जल वाष्प का सर्वाधिक केंद्रण पाया जाता है? किस परत में जलवाष्प सबसे अधिक पाई जाती है वो बताना है। ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं, भी एग्जोस्फीयर है या ट्रोपोस्फीयर है या आइनोस्फीयर है या स्ट्रेटोस्फीयर है, कौन सी है भी? तो सही उत्तर कौन सा हुआ अपना? क्षोभ मंडल यानी ट्रोपोस्फीयर। अगला प्रश्न देखिएगा नौवां, नौवां प्रश्न है कि क्षोभ मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान क्षोभ मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान क्या फर्क पड़ता है? घटता है भी घटता है या फिर बढ़ता है या बढ़ता है या स्थिर रहता है? ट्रोपोस्फियर में ऊंचाई के साथ टेम्परेचर पर क्या इफेक्ट होता है? ये घटता है भाई। ऊंचाई में वृद्धि के साथ तापमान में गिरावट होती है और ये क्षोभ मंडल की यानी ट्रोपोस्फियर की परत की सबसे बड़ी विशेषता है। और ये भी ध्यान रखिए अच्छे से, एक किलोमीटर की बात करें, अगर एक किलोमीटर की ऊंचाई के ऊपर बात करें तो 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड जो टेम्परेचर है वो गिर जाता है और इसे हम तापमान की सामान्य ह्रास दर भी कहते हैं। तो एक किलोमीटर की ऊंचाई पर 6.5 डिग्री टेम्परेचर है वो कम हो जाता है। अगला प्रश्न है दसवां, क्या निम्नलिखित वायुमंडलीय परतों में से किसमें ओजोन गैस का सर्वाधिक संकेंद्रण है? ओजोन गैस, ओजोन गैस क्या फॉर्मूला होता है इसका? O three, यानी ऑक्सीजन के तीन परमाणु, ऑक्सीजन के तीन परमाणु आपस में मिलकर एक ओजोन गैस के अणु का निर्माण करते हैं, फॉर्मूला O three होता है। और ओजोन परत क्या करती है? सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट गैस है और ये हमें किस परत के अंदर मिलती है? तो सही उत्तर कौन सा है? समताप मंडल के अंदर। समताप मंडल इंग्लिश में जिसे क्या कहा जाता है? स्ट्रेटोस्फीयर कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि निम्न में से एक कौन पार्थिव विकिरण के लिए अपारदर्शी होने के कारण मौसम और जलवायु विज्ञान के लिए महत्वपूर्ण है? एक प्रश्न आ चुका था ऊपर भी, वो गैस जो पार्थिव विकिरण के लिए अपारदर्शी है लेकिन सौर विकिरण के लिए पारदर्शी है, तो कौन सी पार्थिव विकिरण के लिए अपारदर्शी होने के कारण मौसम और जलवायु विज्ञान के लिए महत्वपूर्ण है? तो वो कौन सी है? अपनी कार्बन डाइऑक्साइड होगी, CO2। अगला प्रश्न देखिएगा बारहवां, कि शुष्क और ठंडे प्रदेशों में जलवाष्प की मात्रा कितनी होती है? शुष्क और ठंडे प्रदेशों के अंदर जलवाष्प की मात्रा कितनी होती है? ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं, क्या होगा सही उत्तर? कितनी होती है भाई? यह है एक प्रतिशत से कम, एक प्रतिशत। ध्रुवों जैसे ठंडे और रेगिस्तान जैसे शुष्क प्रदेशों में जलवाष्प है वो हवा के आयतन के एक प्रतिशत भाग से भी कम होती है और विषुवत वृत्त से ध्रुवों पोल की तरफ है वो जलवाष्प की मात्रा कम होती जाती है। जलवाष्प जो होती है वो वायुमंडल में उपस्थित एक परिवर्तनीय गैस होती है जो कि ऊंचाई के साथ घटती जाती है।
अगला प्रश्न देखिए तेरहवां, के ध्रुवों पर क्षोभ मंडल का विस्तार कितना है? ध्रुवों के ऊपर पोलर, नॉर्थ पोल और साउथ पोल की बात हो रही है, वहां पर क्षोभ मंडल का विस्तार कितना है? ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं पोल के ऊपर। तो यहां दिए गए ऑप्शन के आधार पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? आठ किलोमीटर तक। आपने पढ़ा है अच्छे अच्छे से भी जो ट्रोपोस्फियर होती है, जो क्षोभ मंडल है, इस परत की धरातल से जो औसत जो ऊंचाई रहती है वो लगभग तेरह किलोमीटर रहती है। धरातल से औसत ऊंचाई की बात करते हैं तो तेरह किलोमीटर के आसपास रहती है। और ये ध्रुवों के निकट है वो आठ किलोमीटर, और विषुवत वृत्त जो है अपनी भूमध्य रेखा है वहां पर ये अठारह किलोमीटर की अठारह किलोमीटर की ऊंचाई तक होती है। तो ध्यान रखिए, अगर हम ये अर्थ की बात करें, ये अपने ऊपर पोल हो गए, नॉर्थ पोल और साउथ पोल की बात आ गई, यहाँ पर तो आठ किलोमीटर की बात होगी, और जो भूमध्य रेखा है, विषुवत रेखा है, वहां पर है ये अठारह किलोमीटर, और ध्रुवों के ऊपर आठ है। आठ या आठ से दस का ऑप्शन भी आपको मिल सकता है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस मंडल को तापमंडल भी कहा जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, किस मंडल को तापमंडल भी कहा जाता है? बताइए भी इसका सही उत्तर। बहिर्मंडल होगा, आयन मंडल होगा, समताप मंडल होगा या मध्य मंडल होगा? सही उत्तर क्या होगा इसका? और सही उत्तर है वो कौन सा है? ऑप्शन संख्या एक, बहिर्मंडल, एग्जोस्फीयर जिसे कहा जाता है, इसे तापमंडल भी कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों का अवशोषण कौन सी परत करती है? हम कर चुके हैं ऊपर, सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करने वाली परत कौन सी है? अब यहाँ पर्टिकुलर उस गैस के हिसाब से ही नाम दिया हुआ है तो हम वहीं से छांट लेंगे, और वो कौन सी है? ओजोन मंडल होगी। ओजोन मंडल नहीं होगा तो ऑप्शन आपको यहाँ पर क्या मिलेगा? समताप मंडल मिल जाएगा, क्योंकि समताप मंडल के अंदर ही ओजोन गैस उपस्थित रहती है। अगला प्रश्न देखिए सोलहवां, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में वनस्पति किस गैस का प्रयोग करती है? किस गैस का प्रयोग करती है? फोटोसिंथेसिस पढ़ा है ना, प्रकाश संश्लेषण। सूर्य की उपस्थिति में पर्णहरित पत्ती, ग्रीन पत्तियां ग्रीन होती है, यानी उसमें पर्णहरित होता है, और सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में CO2, कार्बन डाइऑक्साइड और जल आपस में मिलकर किसका निर्माण करते हैं? भोजन का निर्माण करते हैं। और ये क्रिया क्या है? फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। जो मानव है, जंतु है, जीव जंतु जो होते हैं, उनके अंदर श्वसन के अंदर कौन सी गैस काम में आती है? ऑक्सीजन।
जीव जंतु पेड़ पौधे जो होते हैं श्वसन के अंदर तो ऑक्सीजन गैस, लेकिन प्रकाश संश्लेषण जो हरित पौधे करते हैं उनके लिए कौन सी गैस आवश्यक है? वो है कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 होगी। अगला प्रश्न देखिएगा सत्रहवां, आकाश का रंग नीला क्यों दिखता है? बहुत अच्छा प्रश्न है, आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? जलवाष्प के कारण, धूल कणों के कारण, सूर्य तप के कारण या पृथ्वी के घूर्णन के कारण? तो सही उत्तर है वो है धूल कणों के कारण ही आकाश का रंग है वो नीला दिखाई देता है, प्रकीर्णन हो जाता है प्रकाश का। अगला प्रश्न है क्या वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा बढ़ने का परिणाम, अगर वायुमंडल में CO2 की मात्रा बढ़ती जाएगी तो उसका क्या रिजल्ट निकलेगा? भूमंडलीय तापमान में वृद्धि होगी यानी टेम्परेचर बढ़ जाएगा, वायु प्रदूषण होगा, बाढ़ और सूखे का बढ़ना हो जाएगा या अम्लीय वर्षा होगी। क्या होगा सही उत्तर? वो होगा ग्लोबल वार्मिंग, भूमंडलीय तापमान में वृद्धि, ग्लोबल वार्मिंग, कार्बन डाइऑक्साइड से टेम्परेचर है वो बढ़ता है। अगला प्रश्न है कि निम्न प्रक्रमों यानी प्रोसेस में से कौन सा वायुमंडल के तापमान के लिए मुख्यतः उत्तरदायी है? वायुमंडल के टेम्परेचर के लिए कौन उत्तरदायी है? चालन, विकिरण, संवहन या अभिवहन? सिंपल सा है, वो है विकिरण, रेडिएशन की बात आती है। अगला प्रश्न है बीसवां, का निम्न में से कौन सी परत रेडियो तरंगों के परावर्तन में प्रयुक्त होती है? रेडियो तरंगे कहां से वापस परावर्तित हो जाती है? ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं। सही उत्तर क्या होगा? और वो है आयनोस्फीयर यानी आयन मंडल। चौथा हो जाएगा इसका उत्तर। इक्कीसवां प्रश्न देखिए अब। इक्कीसवां प्रश्न है कि क्षोभ मंडल में ऊंचाई के साथ साथ तापमान में वृद्धि की प्रक्रिया क्या कहलाती है? गौर कीजिए, क्षोभ मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान वृद्धि, वृद्धि की जगह परिवर्तन शब्द ज्यादा अच्छा रहे, लेकिन कोई बात नहीं, क्योंकि वृद्धि तो पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है ना। तो क्या कहलाएगी? तो क्षोभ मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान वृद्धि की प्रक्रिया क्या कहलाएगी? वृद्धि जो पॉजिटिव या नेगेटिव। तो हमें पता है जैसे जैसे ऊंचाई पर जाते हैं क्षोभ मंडल के अंदर तो टेम्परेचर क्या हो जाता है? घटता जाता है। और हमें पता है एक किलोमीटर की ऊंचाई के ऊपर 6.5 डिग्री सेल्सियस जो टेम्परेचर है वो कम हो जाता है। और ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है सामान्य ह्रास दर, तापमान की सामान्य ह्रास दर, जिसे हम क्या कहेंगे? तापीय प्रतिलोमन कहा जाएगा। तापीय प्रतिलोमन, विपरीत, ऊंचाई बढ़ती है तो टेम्परेचर घटता है, इसी को प्रतिलोमन कहते हैं। एक चीज बढ़े और इसके एवज में दूसरी चीज घटती है तो वो रिवर्स कहलाता है, यानी प्रतिलोमन। तो इसे तापीय प्रतिलोमन कहा जाता है।
अगला प्रश्न देखिएगा बाईसवां का, वायुमंडल की किस परत में मौसमी घटनाएं होती है? बादल बनना, आंधी तूफान, बारिश की जो सारी बातें हैं, ये घटनाएं कहाँ घटित होती है? जो भी जलवायु मौसम की जो सारी घटनाएं हैं और जो मौसम वैज्ञानिक होते हैं वो उसी परत का गहन अध्ययन है वो इसके लिए करते हैं। और वो कौन सी है अपनी? वो है क्षोभ मंडल, ट्रोपोस्फियर, ट्रोपोस्फियर। अगला प्रश्न है क्या वायुमंडल की वह परत जिसमें, जिसे मौसमी परिवर्तनों की छत कहते हैं? मौसमी परिवर्तनों की छत, ऊपर वाली सेम ही प्रश्न, भाषा बदल गई। जहां मौसम और जलवायु संबंधी घटनाएं होती है और साइंटिस्ट जिसका रिसर्च करते हैं जिसके ऊपर, तो वो कौन सी है अपनी? क्षोभ मंडल हो गया, क्षोभ मंडल, ट्रोपोस्फियर। अगला प्रश्न देखिए, वायुमंडल की सर्वाधिक विस्तृत परत कौन सी है? सबसे ज्यादा जो चौड़ाई लिए हुए हैं वो परत कौन सी है? और वो कोई और नहीं, सबसे लास्ट वाली है भैया, सबसे लास्ट वाली है, ऊपर तक फैली हुई है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? बहिर्मंडल या बाह्य मंडल, एग्जोस्फीयर जिसे कहते हैं। उसके बाद प्रश्न है कि क्षोभ मंडल और समताप मंडल के मध्य संक्रमण क्षेत्र को क्या कहा जाता है? क्षोभ मंडल और समताप मंडल, भी पहली क्षोभ मंडल आ गई, दूसरी परत इसके बाद में है समताप मंडल। तो संक्रमण क्षेत्र वो है जहां क्षोभ मंडल खत्म होता है और समताप मंडल है वो शुरू होता है, तो वो एरिया क्या कहलाता है? संक्रमण क्षेत्र, बॉर्डर कहलाती है। उसे हम क्या कहते हैं? क्षोभ सीमा, समताप सीमा, क्षोभ समताप सीमा या क्षोभ मंडल और समताप मंडल के मध्य ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है। क्या कहा जाता है geography की भाषा में? वो कहलाता है क्षोभ सीमा कहलाता है। क्षोभ मंडल की जो ऊपरी सीमा को क्षोभ सीमा कहते हैं और इसकी मोटाई लगभग डेढ़ किलोमीटर है और इस सीमा के ऊपर वायुमंडलीय स्थिरता भी रहती है और इसे मौसमी परिवर्तनों की छत भी कहा जाता है। यही वो डेढ़ किलोमीटर वाला जो हिस्सा। अगला प्रश्न है छब्बीसवां, क्षोभ मंडल में तापमान, ये तीसरी बार आ गया प्रश्न भाषा घुमा घुमा कर। क्षोभ मंडल में टेम्परेचर ऊंचाई के साथ घटता है, जिसे तापीय प्रतिलोमन कहा जाता है, तापीय प्रतिलोमन कहते हैं। अगला प्रश्न है कि हवाई जहाज प्राय किसमें उड़ते हैं, किस परत में? वो ये भी जहां आंधी तूफान नहीं है, मौसम एक जैसा रहे, वहीं उड़ेंगे भी। और वो कौन सा है फिर? और वो है अपनी समताप मंडल। कौन सा है? समताप मंडल यानी स्ट्रेटोस्फियर।
स्ट्रेटोस्फीयर उसकी बात होती है। समताप मंडल के अंदर है वो एरोप्लेन उड़ाई जाती हैं। तो ये थे आज के अपने वायुमंडल की संगठन और संरचना से संबंधित इंपॉर्टेंट 27 क्वेश्चन। उम्मीद करता हूं आप जरूर इनसे कुछ नया सीखे होंगे। आपके रिवीजन में, टॉपिक को समझने में आपको बहुत बड़ी हेल्प है वो यहाँ से मिल रही होगी। आपके प्यारे से कमेंट का बेसब्री से इंतजार रहेगा। जल्द ही अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, क्वेश्चनों के ऊपर बात करेंगे। तब तक जय हिंद, जय भारत।